नमस्कार दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लेक्या हैं तो बारा अलग-अलग तरह के टेक्ष रिमर्स और लिक्स वगरा मैं हूँ दूस्तो अगर आपने अभी तक हमाया चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इसे सब्सक्राइब और शेयर आपने V11 Pro जल्दी लाँच हो सकता है ग्लोबल मार्केट में या फिर जहां भी उसे लाँच करना है वीवो को बहाँ पर कर सकता है क्योंकि वीवो का V11 Pro जल्दी आ सकता है वो भी September 6 को इसका लाँच हो सकता है ऐसे कुछ रिपोर्स में निकल के आ रहे हैं और अगर हम इसके डिज देखने को मिल जाएगा और बैक साइड में हो सकता है आपको इसमें डिवल रियर कैमरा का सेट अप देखने को मिले और जैसे कि आप सभी को पता है वीवो आजकल कमाल करते ही जा रहा है वीवो और पो क्योंकि इनके पास अलग-अलग टेक्निलोजी एरिक डेवलप कर रह दो चुकिया फैलेच अगर हम compare करें तो और बैतरी इन स्मार्टफोन आ रहे हैं जैसे कि pop-up camera वाला और in display fingerprint scanner तो वह सब यह आपको देखने को मिलती है वीवो के स्मार्टफोन में आपको यह और नई चीज आपको देखने को मिल जाएगी इसलिए नेक्स अपडेट की बात आपको देखने में तो नहीं लग रहा अभी तक क्योंकि इसकी official और लीक्स में भी ऐसे कुछ अभी तक जादा रिपोर्ट इस तक जोन नहीं देखी कि इसमें 10GB के आसपस RAM होगी हो सकता है 6-8GB के आसपस आपको इसमें RAM मिल जाए अब तो पता ही चलेगा जब official इसका launch यह Honor भी अपने कुछ नए smartphone सो launch कर सकता है Honor 8X और Honor 8X Max करके इस smartphone कुछ launch हो सकते है अगर हम इनके थोड़ेगा technical specs की बात करें तो हो सकते है इसमें आपको snapdragon 636 या फिर snapdragon 660 processor देखने को मिले और ऐसे कुछ reports निकल के आ रही है कि इसमें आपको काफी बड़ा display हो सकता है देख display size होगा मगर display अगर हम Mi Max 3 से compare करें इस phone की तो हो सकते है उससे बड़ा आपको इस phone में display देखने को मिले next update की बात करें तो वह निकल के आ रही है WhatsApp से related आप जो भी backup आज से पहले जो लेते थे थे अपने Google Drive पे अपने Gmail के थू जो आप Google Drive पे आपका जो WhatsApp चैट की जो हिस्ट् आता था अब वह encrypted नहीं होगा यहां दोस्ता ऐसे कुछ reports निकल के आ रही है WhatsApp की तरफ से क्योंकि अब देखते हो officially आगे जाके क्या होता है कैसा क्या company क्या चीज करती है इस मामले में क्या काम करती है आगे जाके क्या update होता है उसका तो बिल्कुल ही नहीं पता है मगर अभी जो हाली में जो report निकल के आ रही है जो Google Drive पे आपका जो chat की जो backup जाता था जो आप लेते थे online अपना chat का जो history वगेरा जो भी chat से आपके उसका backup जाता था वो end-to-end encryption अब उसमें खता हो चुका है यानि कि उसमें आपको end-to-end encryption नहीं मिलेगा अब वो तो officially बात में ही पता development हुआ है मगर अभी के लिए जो भी है हो मैं आपको बता दिया है इसी के साथ अगर हम next leak update की बात करें तो है realme 2 smartphone के बारे में जिसके box सो आपने काफी जगए box की image वगरा तो देखी लिए होगी मगर जो specs थे जो पहले जो उमीद की जारी थी जो leaks आ रहे थे उससे थोड़ 450 प्रोसेसर इसी के साथ यह octa core होगा अगर ऐसा कुछ होता है तो 1.8 GHz प्लॉक्ट हो सकता है 40 nm technology वाला प्रोसेसर इसी के साथ अगर हम इसके storage variants की बात करें तो हो सकता है dual rear camera का setup भी देखने को मिले इसी के साथ हो सकता है इसमें आपको fingerprint scanner देखने को मिल जाए ठीक back side में बीच में smartphone के जैसे की normally आपको देखने को मिल जाता है Android 8.0 8.1 वगरा हो सकता है देखने को मिल जाए इनके custom UI के ऊपर तो ऐसे कुछ leaks वगरा निकल के आ रही थी अब देखत इसमें officially 28 type को तो यह launch हो ही जाएगा अब कैसा यह launch होता है क्या यह लोग करते है वह में 28 को ही पता चल जाएगा और यह जीच confirm है कि यह Flipkart exclusive होने वाला है अभी तक तो जी reports में निकल का आईगी उसमें तो यह confirmation हमें मिल रहा है कि Flipkart पे ही यह launch होने वाला है next lead की बात करें आभी तक तो इतनी कुछ reports निकल के आ रही है next report यह फिर हम कहले update की बात करें तो है Xiaomi के कुछ गायब हुए smartphone को लेके निकल के आ रही है या पिर आप कह सकते हैं जो phone चोरी हो गया ते उसको लेके आ रही है अच प्योंकि है क्योंकि रिपोर्स निकल के आ रही है कि ने वह जो रिपोर्ट निकल के आरी हूँ निसमार्ट फून्स की अगर हम कीमत की बात करें तो वह लगबक जो ब्रेज कहले या फिर जो भी निकल के आरी है एप्रॉक्सिमेटली जो कीमत 87 लाग रुपीज के आसपास निकल के आरी है जो की किसी में चोरी कर दिया था और यह पहला इसके पहले भी San Francisco में Apple का आप वारे में आपने सुने ही था Apple iPhone 10 की चोरी होगी थी पूरा शायद से ट्रक ही लूट लिया गया था उसकी कीमत भी काफी जाधा थी तो यह भी 87 lakh रुपीज के आसपास के स्मार्टफून चोरी हो गयते उसे रिकावर शायच से कर लिया गया है दिली में अंतर डिटेन हो गयरा कर लिया गया है इन स्टील प्रोडट्स को यह पिर हम चैले जो चोरी हो गयते स्मार्टफून सीथा सीथा तो यह सी कुछ रिपोर्ट्स निकल की आ रही थी दोस्तों आज की उमीद करता हूं यह वीडियो को देखने के लिए तर्नेवाद टेकर अपर लिक्यों से